पाकिस्तान में इलेक्शन हो गए और बहुत ही डिवाइडेड रिजल्ट सामने आए। पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर नवाज़ शरीफ ने एक तरह से विक्ट्री स्पीच करते हुए कहा कि पाकिस्तान ज़ख्मी पाकिस्तान है। इस ज़ख्मी पाकिस्तान से उनकी क्या मुराद है और पाकिस्तान कैसे ज़ख्मी है और पाकिस्तान की अवाम कैसे ज़ख्मी है, ये मैं आज के व्लॉग में बातचीत करूंगा। सबसे पहले सुनते हैं कि नवाज़ शरीफ क्या कहते हैं।
कि इस ज़ख्मी पाकिस्तान को, इस ज़ख्मी पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए आओ हमारे साथ बैठो। हम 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 सिर्फ और हमारा एजेंडा सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान, एक खुशहाल पाकिस्तान है, जो हमने पहले भी करके दिखाया है। और आप जानते हैं, आपको मालूम है कि किसने इस मुल्क के लिए क्या किया है, हमने क्या किया है वो आपको मालूम है, हमने कौन कौन से मंसूबे बनाए आपको मालूम है।
तो नवाज़ शरीफ का ये कहना कि हमें पता है कि इस मुल्क के लिए किसने क्या किया, यानी वो ये कहना चाहते हैं कि उनकी पार्टी और उनकी ज़ात ने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ किया है। लेकिन पाकिस्तान ज़ख्मी क्यों है? और जब से इमरान खान की सरकार गई है तब से पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और उसके सपोर्टर्स ज़ख्मी हालत में हैं। और जब वो पाकिस्तान में सरकार नहीं भी चला रहे थे तो इमरान खान जब से सियासत में आए हैं वो बिल्कुल ज़ख्मी हालत में ही सियासत करते रहे। कभी वो कंटेनर पर चढ़ दौड़ते थे और कहते थे कि भाई मुझे तो एम्पायर की उंगली की तलाश है, जो जरदारी की गवर्नमेंट हो या नवाज शरीफ की गवर्नमेंट हो उसको गिरा दे और मुझे ले आए। वो एक ज़ख्मी हिरन की तरह ही चीखते रहे। और अब जो पाकिस्तान के इलेक्शन के नताइज सामने आए हैं उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और सपोर्टर्स बहुत ही ज़ख्मी शुदा हैं। और देखिए स्क्रीन पे अब रिजल्ट्स क्या आए हैं वो अपनी जगह पे या क्या आएंगे फाइनली, लेकिन उन्होंने पीटीआई वालों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी ज़ख्मी शुदा फहरिस्त जारी कर दी है, जिसमें उन्होंने ये बता दिया कि हम पाकिस्तान की 266 की असम्बली में 180 सीट्स जीत गए हैं। तो जो रिज़ल्ट सामने आ रहे हैं वो अभी तो यही बताया जा रहा है कि 80 से 100 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत वाले आज़ाद उम्मीदवार जीत रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी फहरिस्त बता दी कि हम 180 नशिस्तें ले चुके हैं, लेकिन ज़ाहिर है 180 नशिस्तें उनको नहीं मिली, इसलिए वो बहुत ज़ख्मी हालत में हैं, बहुत ज़्यादा ज़ख्मों से चूर चूर हैं और उनको समझ नहीं आ रही कि किस तरह अपनी ज़ख्मी आवाज़ को दुनिया में फैलाएं। सोशल मीडिया तो उनकी दस्तरस में है और सोशल मीडिया पे वो अपनी ज़ख्मी आवाज़ को फैला रहे हैं, लेकिन दुनिया उनकी ज़ख्मी आवाज़ को शायद इसलिए नहीं सुन रही कि ख़ुद इमरान ख़ान ने और उनकी पार्टी ने गुज़श्ता इंतखाबात में काफ़ी ज़ख्मी किया था दूसरी जमातों को। 2018 के इलेक्शन में जिस तरह की इंजीनियर धांधली इमरान खान की जमात ने की, तो उसके बाद बाकी पाकिस्तानी ज़ख्मी थे। अब जो मुबैना तौर पर एलेजडली जो धांधली के इल्ज़ामात लग रहे हैं इस इलेक्शन में, तो उससे तहरीक इंसाफ वाले बहुत ज़ख्मी हो गए। तहरीक इंसाफ वाले वैसे तो ज़ख्मी तब से चले आ रहे हैं जब से इमरान खान की वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद सरकार गई थी। उन्होंने साइफ़र भी वहाँ पे लहराया और कहा कि ये साइफ़र बताता है कि मुझे अमेरिका ने इक़्तिदार से निकाला है, हालांकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से गए थे। फिर वो साइफ़र भी गुम हो गया और अभी इलेक्शन से एक हफ़्ता पहले उसी साइफ़र की गुमशुदगी के हवाले से इमरान खान को 10 साल की सज़ा भी हुई। लेकिन वो मुसलसल यही कह रहे हैं कि हम ज़ख्मी हैं। अब आप देखिए स्क्रीन पे एक और मैं आपसे शेयर करता हूँ जो तहरीक इंसाफ के लोग चला रहे हैं, मोटो ऑफ पाकिस्तान आर्मी, जंग कदी जीती नहीं, इलेक्शन कदी हारिया नहीं। तो अब ये भी इनका ही मौक़िफ़ है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान आर्मी के एम्पायर की तरफ हमेशा देखते रहे कि आर्मी का एम्पायर दूसरों को आउट करेगा और उनको यानी इमरान खान को इक़्तिदार में लाएगा। इमरान खान को आर्मी के एम्पायर्स इक़्तिदार में लाए 2018 में, लेकिन फिर अल्टीमेटली इमरान खान सरकार नहीं चला सके और पॉपुलर भी नहीं रहे थे। लेकिन खुशकिस्मती है इमरान खान की कि तमाम तर नॉन डिलीवरेंस के बावजूद उनकी सरकार जब गिरी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, तो उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी और जब से वो जेल में हैं उनकी पॉपुलैरिटी और बढ़ी है। और फिर जो उनकी ज़ख्मी जनता है वो मुसलसल मुसलसल उनकी पॉपुलैरिटी को बढ़ा रही है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और लीडर क्या कहते हैं नवाज शरीफ के हवाले से, क्योंकि नवाज शरीफ ने विक्ट्री स्पीच कर दी, उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ज़ख्मी है, आओ हम सब मिलकर आगे बढ़ें और मैं नई हुकूमत बनाता हूँ और चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बनता हूँ। तो सुनते हैं तहरीक इंसाफ के लीडर क्या कहते हैं।
मियाँ साहब जो हैं ये ये वही मिसाल है कि जी अब्दुल्ला क्या कहते हैं वो पराई की पराई हाँ पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना, वो मुहावरा है।
तो पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाली बात जो है वो आ, कह रहे हैं तहरीक इंसाफ के लीडर और इमरान खान आ, के हवाले से आ, वो ये कह रहे हैं कि वही हमारा लीडर है और नवाज शरीफ जो है वो पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना बन रहा है। अब नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ चोर चोर के भी नारे लग रहे हैं। जब से नवाज शरीफ को इख्तदार से निकाला पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने 2017 से, तब से चोर चोर के नारे तहरीक इंसाफ के ज़ख्मी लोगों ने काफ़ी लगाए। और अब चूँकि नवाज शरीफ की जमात निस्बतन ज़्यादा वोट लेने में कामयाब हुई है, पीटीआई से तो अभी भी कम वोट है, मगर चूँकि पीटीआई एक जमात की सूरत में कामयाब नहीं हुई है, आज़ाद उम्मीदवारों की सूरत में कामयाब हुई है, उनको जमात की सूरत में इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं मिली इस बार, इतने ज़ख्मी हुए वो, और पाकिस्तान आर्मी ने उनको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया एक जमात की सूरत में, और पाकिस्तान की जुडिशरी और जो सिस्टम है स्टेट का, तो अब चोर चोर के नारे वो जैसे ही नवाज शरीफ के लोग देखते हैं लगाना शुरू कर देते हैं, और ये नारे वो पता नहीं कब से लगा रहे हैं, जब से उनको अपने अलावा सारे चोर नज़र आते हैं। तो उस एक वीडियो क्लिप को मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये चोर चोर के नारे लगा रहे हैं और थोड़ी बहुत गाल गलोच भी कर रहे हैं, और फिर नवाज शरीफ के जो लोग हैं वो भी अब इमरान खान के लोगों की ज़ुबान समझ चुके हैं, वो भी अब गोली बंदूक से बात करते हैं। तो ये देखिए अफसोसनाक ये कैफियत है, ये भी ज़ख्मी पाकिस्तान की एक शक्ल है जो आप देखिए।
तो आज के व्लॉग में मैं ज़ख्मी पाकिस्तान और ज़ख्मी पाकिस्तानियों के हवाले से सोशल मीडिया के कुछ क्लिप्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। माफ़ कीजिएगा, इन क्लिप्स में कहीं कहीं थोड़ी बहुत वल्गर लैंग्वेज भी है, कहीं कहीं नाशाइस्तगी भी है, लेकिन चूँकि सोशल मीडिया पे इस तरह के क्लिप्स मिलियंस एंड मिलियंस की तादाद में वायरल हैं और इनके मिलियंस एंड मिलियंस व्यूज़ हैं, तो अब कोई चीज़ सीक्रेट तो है नहीं। इसलिए जो सोशल मीडिया पे तूफ़ान बदतमीज़ी है या ज़ख्मी पाकिस्तानियों के ज़ख़म हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि इस इलेक्शन में आ, क्या बीती पाकिस्तान के साथ, ज़ख्मी पाकिस्तानियों के साथ, और कुछ पोलिंग स्टेशंस के भी यहाँ पे नक्शे खींचे गए और सोशल मीडिया पे वीडियो क्लिप्स वायरल हुए। फिर सोशल मीडिया पे इन तमाम तर ज़ख्मी वारदातों के बावजूद एक बात की मैं दाद देता हूँ कि जो पाकिस्तानी सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हालत में डटे हुए हैं, वो भी कहीं ना कहीं अपना सेंस ऑफ ह्यूमर दिखा रहे हैं। कहीं पीछे म्यूज़िक लगा देते हैं, कहीं पीछे वो कोई ना कोई मीम्स शुरू कर देते हैं। तो ये भी उनकी हिम्मत को मैं दाद देता हूँ कि अपने ज़ख्मीपन के बावजूद वो अपने कैथार्सिस का भी कोई ना कोई रास्ता निकाल लेते हैं। इस अगले सोशल मीडिया के क्लिप में आप देखिएगा कि किस तरह बैलेट बॉक्सेस के साथ ज़ख्मी पुने का मुजाहरा हो रहा है।
चौकीदार चोर, हुक्मरान चोर, व्यापारी मिनिस्टर्स, ब्यूरोक्रेसी फेसलेस, इनके प्लान सारे बेसलेस, पॉलिसी सारी नाकिस, झूठ बोलते हैं, I can see it on their faces.
तो इस वीडियो क्लिप में आपने देखा कि पीछे वो म्यूज़िक लगा के और कोई ना कोई मीम्स की शक्ल निकाल के लोग अपना कैथार्सिस कर रहे हैं और अपने ज़ख्मी पाकिस्तान के हवाले से ज़ख्म भी दिखा रहे हैं और उन ज़ख्मों पे नमक भी छिड़क रहे हैं और उन ज़ख्मों को हील करने की भी कोशिश कर रहे हैं जो हील होने का नाम ही नहीं दे रहे। पाकिस्तान की एक पॉलिटिशियन जो बहुत सारी जमातों में रहीं और उनके बारे में मशहूर है कि वो टेलीविज़न की स्क्रीनों पे या सरेआम जनता के इज्तिमाओं में वो थप्पड़ मार देती हैं, गाली गलोच कर देती हैं। तो उन्होंने भी इस रीसेंट इलेक्शन में इस तरह का एक और वाक़या करके अपने आप को फिर ख़बरों में वापस किया, क्योंकि वो कुछ दिनों से बल्कि कुछ महीनों से ख़बरों से गायब थी। मेरी मुराद डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान से है, पाकिस्तान की मिनिस्टर रह चुकी हैं, वो किसी को थप्पड़ मार रही हैं, गालिबन पुलिस के अहलकार को। तो ज़रा ये भी एक ज़ख्मी हालत की छोटी सी वीडियो देख लीजिए।
क्यों खिला रहे हैं?
ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ
तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लीडर शेर अफजल मुरव्वत, ये बहुत मशहूर हैं। इन्होंने एक बार टेलीविज़न के प्रोग्राम में, गालिबन जावेद चौधरी साहब का प्रोग्राम था पाकिस्तान टेलीविज़न का, उस प्रोग्राम में इन्होंने किसी को थप्पड़ भी मार दिया था और वो ऑन एयर चला गया। और फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा, चूँकि वो ये कह चुके हैं, मिलियंस व्यूज़ आ चुके हैं इस मार इस मारपीट के हवाले से, तो अब मैं उनका जुमला दोहराने में कोई आर महसूस नहीं करता, ये एक ओपन सीक्रेट है। तो उन्होंने कहा था ये प्रोग्राम तो बढ़ गया। अब चूँकि इलेक्शन के जो रिजल्ट्स आ रहे हैं उससे वो खुश नहीं हैं और उन रिजल्ट्स के हवाले से वो अपने वोटर्स को, सपोर्टर्स को कह रहे हैं कि आएँ बाहर निकलें और इलेक्शन कमीशन से मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी का रिज़ल्ट मांगें। अगर मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी का रिज़ल्ट नहीं मिलता तो फिर मैं जो कहूँगा, जिस तरह का प्रोटेस्ट का कहूँगा, आप वो प्रोटेस्ट कीजिएगा। तो इस वीडियो क्लिप में हमने दो क्लिप्स को एक साथ जोड़ा है। एक में वो अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए एतराफ़ कर रहे हैं कि जो उन्होंने एक बार बात की थी कि प्रोग्राम तो बढ़ गया, तो वो उन्होंने कहा प्रोग्राम तो ख़त्म हो गया, और फिर वो ये कहते हैं कि अब हम इलेक्शन कमीशन से निपट लेंगे। सुनिए शेर अफजल मुरव्वत की ये बातचीत।
पुराना वाला पहले वाला प्रोग्राम तो गया, गया। वड़ गया। नया नया वाला शुरू हो गया।
अगर कोई सरकारी अफसर, मैं बबांग देल कहता हूं, ये जुर्रत करेगा कि हमारा नतीजा रोकेगा या तब्दील करेगा, हम कसम उठाते हैं कि दड़न तख्ता करेंगे उसका। क्या तुम तैयार हो? तुम तैयार हो? हमने डीआरओ के दफ्तर जाओगे? हम जाते हैं, नतीजा दिया तो ठीक, नतीजा नहीं दिया तो काल दूंगा, फिर आपने मेरी कॉल पे वही करना है जो मैं आपको कहूंगा।
तो आपने सुना शेर अफजल मुरव्वत का लहजा और उनका अंदाज़, और पाकिस्तान की बेचारी जो गरीब अवाम है, जैसा आपने देखा हज़ारों की तादाद में लोग खड़े हैं, जॉब्स उनके पास है नहीं, ज़िंदगी का कोई फ्यूचर नहीं है, तो उनके लिए जमहूरियत बस अब यही है कि कोई मौका मिल जाए जहां वो इकट्ठे हो जाएं, और अगर उस इकट्ठे होने के मौका पर कहीं पे दाल रोटी, चाय पानी मिल जाए तो इससे उम्दा क्या बात होगी। अब जमहूरियत का मुस्तकबिल पाकिस्तान जैसे मुल्कों में यही रह गया है और फिर एक ज़ख्मी शुदा हालत है, जैसे ज़ख्मी परिंदे वाली हालत है। और ज़ख्मी परिंदा तो शायद फिर उड़ जाता है, ये बेचारे उड़ने के काबिल भी नहीं हैं और इसी तरह लगे हुए हैं। और जैसा मैंने पीछे कहा कि सेंस ऑफ ह्यूमर भी है, मैं उसकी दाद देता हूँ। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पाकिस्तान में ऐसा इस्तेमाल हुआ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे लगता है टके टोकरी हो गई और लगता ये था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से बहुत बड़े बड़े दुनिया में काम होंगे, वो तो हो ही रहे हैं, मगर पाकिस्तान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सबसे ज़्यादा इमरान खान और इमरान खान के लिबास और इमरान खान के चेहरे को बस पेश करने के लिए इस्तेमाल हो रही है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से कुछ मीम्स जो हैं कुछ बनाई गई हैं, तो दो चार सेकंड की एक मीम मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
कि तुम्हें इस कुर्सी पर टिके रहने के लिए हर दो पाँच सालों में कटोरा लिए वोटों की भीख मांगनी पड़ती है, लेकिन मुझे नहीं, क्योंकि जिस मुकाम पे मैं हूं मैं वहां अपनी काबिलियत से चुना गया हूं।
तो फेक वीडियो से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से, डबिंग की मदद से इस तरह के सीन कई सालों से चल रहे हैं, अब बहुत बढ़ गए हैं। और पाकिस्तान की ज़ख्मी अवाम में और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के ज़ख्मी वोटर्स में ये सबसे ज़्यादा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो इस्तेमाल है वो इमरान खान पर हो रहा है। यहाँ पर मैं आगे चलकर एक और छोटा सा वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करता हूँ। हमारे अल्ताफ़ हुसैन भाई जो हैं वो तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से काम नहीं करते, ना कोई आर्टिफिशियल बात करते हैं, वो तो जो उनके मन में आती है उसको खुल के बयान करते हैं। और उन्होंने किसी मौका पर कहा होगा, एक छोटा सा लुकमा दिया होगा कि भाई पाकिस्तान में जो हलाली काम हैं वो नहीं होते, चूँकि वो खरे इंसान हैं। लेकिन अल्ताफ़ हुसैन भाई को सबसे ज़्यादा जो तनकीद का निशाना बनाया, ना सिर्फ तनकीद का बल्कि जो इल्ज़ाम तराशियाँ की और अल्ताफ़ हुसैन को टेररिस्ट तक कहा, गद्दार कहा, काफिर कहा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने ही कहा। और इमरान खान तो यहाँ तक कहता था कि मैं अगर मेरा बस चले तो इंग्लैंड में बैठा हुआ जो एक टेररिस्ट है यानी अल्ताफ़ हुसैन, मैं उस पर मिज़ाइल हमला करूं जिस तरह अमेरिका मिज़ाइल हमले अफ़गानिस्तान में करता है, ताकि मैं उसको मार दूं। लेकिन देखिए कुदरत का खेल, वही अल्ताफ़ हुसैन आजकल तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स में बहुत पॉपुलर हैं और वो अब अल्ताफ़ हुसैन को जगह जगह कोट कर रहे हैं, उनके पुराने स्टेटमेंट्स भी, नए स्टेटमेंट्स भी। तो एक ऐसा ही छोटा सा स्टेटमेंट वो तहरीक इंसाफ वाले इस वक्त बहुत ज़्यादा शेयर कर रहे हैं Twitter पे, सोशल मीडिया पे।
ये इस मुल्क में ये क्या हरामीपन हो रहा है? इसे हरामीपन ना कहा जाएगा तो हलालीपन कहा जाएगा इसको।
जी, ये आपने अल्ताफ़ हुसैन साहब का आ, देखा आ, एक वीडियो क्लिप जो तहरीक इंसाफ वाले बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ वाले अल्ताफ़ हुसैन को गद्दार, काफिर और टेररिस्ट सुबह शाम कहा करते थे, मगर जब से उनकी पाकिस्तान आर्मी के साथ ठन गई है, वो भी तब तक ठनी है जब तक आर्मी उनको इख्तदार नहीं देती। जैसे ही इख्तदार देगी ये आर्मी के साथ फिर घी शक्कर हो जाएंगे और फिर अल्ताफ़ हुसैन गद्दार टेररिस्ट हो जाएंगे। और अब तो ये आलम है कि इन ज़ख्मी पाकिस्तानियों की अक्सरियत में से, यानी तहरीक इंसाफ के सपोर्टर में से, पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ ऐसे ऐसे वीडियो, ऐसे ऐसे मीम्स और ऐसी ऐसी बातें की जा रही हैं जिस पर हंसी आती है। मेरा ये ख्याल है कि इस बहुत ही सीरियस सिचुएशन में हमें सेंस ऑफ ह्यूमर से काम लेते हुए इस सटायर्स को इंजॉय करना चाहिए। ये सटायर अपनी जगह पे बहुत ही वैल्यूएबल है। इस बहुत ही टेंस और ज़ख्मी शुदा हालत में एक ऐसा ही वीडियो मीम्स नुमा चीज़ सोशल मीडिया पे बेतहाशा वायरल कर रहा है, जिसमें पीछे म्यूज़िक डाला है और पाकिस्तान के chief the army staff general Asim Munir के हवाले से और पाकिस्तान आर्मी के हवाले से ये कहा जा रहा है कि अगर हम तो इससे नफ़रत ना करें तो क्या करें। देखिए ये आ, तो ये है ज़ख्मी पाकिस्तान के ज़ख्मी पाकिस्तानियों की सूरत हाल का सोशल मीडिया पे जो नज़ारा है और इसके साथ साथ जो फीलिंग्स हैं। मैंने ये चाहा कि आज के इस व्लॉग में मैं हल्के फुल्के अंदाज के साथ सोशल मीडिया की मीम्स और पोस्टिंग्स के साथ इलेक्शन की सूरत हाल आपके साथ वाज़े करता हूँ कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। आखिर में एक दो सीरियस बातें, पाकिस्तान में जो इलेक्शन के रिज़ल्ट्स आए हैं और अभी जो आ रहे हैं, लेकिन जितने अब तक आ चुके हैं उनकी बुनियाद पर यही लगता है कि ये हंग पार्लियामेंट है। और इससे पहले भी मुझे अंदाज़ा था कि पाकिस्तान में हंग पार्लियामेंट ही बनेगी, क्योंकि ये एक पोलराइज समाज है और वैसे तो दुनिया में बहुत सारे मुल्क पोलराइज्ड हैं, बहुत पोलराइज्ड हैं और पोलराइजेशन बढ़ती चली जा रही है, लेकिन पाकिस्तान में लाइकिंग डिसलाइकिंग की बुनियाद पर जो पॉलिटिक्स है वो बड़ी शदीद है, नफ़रतें बहुत शदीद हैं और उम्मीदें बहुत हाई हैं। और ख़्याल ये है कि कोई पता नहीं आसमान से मसीहा उतरेगा। मसीहा इमरान खान की सूरत में उनकी नज़र में उतरा था और वो आज भी उनकी सपोर्टर्स की नज़र में वो सबसे बड़ा मसीहा है, चाहे वो डिलीवर नहीं कर सका, फिर शायद वो कभी आ भी जाएगा और फिर शायद वो डिलीवर नहीं कर सकेगा, बल्कि यकीनी तौर पर नहीं कर सकेगा। लेकिन पाकिस्तान भी ज़ख्मी रहेगा, पाकिस्तान की आवाम भी ज़ख्मी रहेंगे। नवाज़ शरीफ ने जो अपनी तकरीर में बात की थी उसमें वज़न है। वो ये कहते हैं कि ये रातों रात मामला ठीक नहीं हो सकेंगे, इसमें कई साल लगेंगे। उन्होंने तो कम से कम दस साल का जिक्र किया कि जब तक दस साल तक हम आपस की नफ़रतों को कम नहीं करेंगे, प्रोग्रेस के रास्ते पे नहीं जाएंगे, हमसायों के साथ अच्छे तल्लुकात कायम नहीं करेंगे, पाकिस्तान की बेहतरी का कोई इम्कान नहीं। ये उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर कहा और मेरा ख्याल है बड़ी मकूल बातें हैं। मगर अब देखते हैं कि इस ज़ख्मी पाकिस्तान और इस पाकिस्तान के ज़ख्मी पाकिस्तानियों की जो तकदीर है वो आगे किस तरफ जाती है। बहुत आखिर में मैं अपनी एक पुरानी नज़म जो मैंने ग़ालिबन तीस साल पहले लिखी थी वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सिर्फ दो उसकी सतरें हैं। तरक्की याफ्ता मुल्कों की जमहूरियत एक मेले की तरह है। तरक्की याफ्ता मुल्कों की जमहूरियत एक मेले की तरह है जिसमें पसमानदा मुल्कों के बच्चे गुम हो जाते हैं।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.